What's up everyone, welcome back to the channel. तो आज हम Depreciation का एक और नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे और ये कॉन्सेप्ट काफ़ी कंफ्यूज करता है बच्चों को, प्रोविजन फॉर Depreciation अकाउंट। तो प्रोविजन फॉर डेप क्या है, कैसे इसकी वर्किंग होती है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, वो सब हम आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो बहुत ध्यान से समझना, कॉपी पेन लेके आओ, एक एक कॉन्सेप्ट कवर करूंगा जो कि मेरा हमेशा से मोटिव रहा है। कॉन्सेप्ट कोई नहीं छोड़ेंगे, क्वेश्चंस फिर चाहे कितने भी आ जाएं। तो चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। अब Depreciation में ना हमारे पास दो तरीके की अप्रोच होती हैं। मतलब एक तो आपने सीखी है, चाहे वो WDV हो चाहे वो SLM हो, आपने एक नॉर्मल क्वेश्चन करना सीखा ही है। जैसे हम लोग एक एग्जांपल ले लेते हैं कि एक कोई एसेट है जो फर्स्ट अप्रैल को बाय करा गया था फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का और इस पर टेन परसेंट SLM के हिसाब से डेप लगना है, दस परसेंट स्ट्रेट लाइन मेथड के हिसाब से इस पर डेप लगना है। तो हम क्या बोलते हैं कि सबसे पहले इकतीस मार्च, लेट सपोज ये सोलह है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन पे पहला पाँच हज़ार का डेप, उसके बाद फिर थर्टी फर्स्ट मार्च एटीन पे दूसरा पाँच हज़ार का डेप, और लेट सपोज तीसरे साल थर्टी फर्स्ट मार्च पे ही इसको बेचा गया, सपोज यहीं पे बेचा गया थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन पे ही पाँच हज़ार का डेप लगा के, और ये सेल ऑफ करा गया थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में। तो अब आपको इसका अकाउंट बनाना है, तो आप कैसे बनाओगे? तो आपने क्या सीखा है, हमने इस तरीके से इसका अकाउंट बनाना सीखा है कि हम सिंपली एक एसेट अकाउंट बनाते हैं। ये हो गया हमारा asset account, date, particulars, amount, date, particulars, amount. सबसे पहले कौन सी डेट से लिया गया था? टू थाउजेंड सिक्सटीन फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का। टू थाउजेंड सिक्सटीन अप्रैल फर्स्ट टू बैंक अकाउंट पचास हज़ार। ठीक है जी। अब आप क्या करते हो, टू थाउजेंड सेवनटीन मार्च थर्टी फर्स्ट बाय डेप अकाउंट फाइव थाउजेंड बाय बैलेंस कैरिड डाउन, बैलेंस आ गया फोर्टी फाइव, ये आपका ईयर एंड हो गया। ठीक है जी। फिर इसको ब्रॉट डाउन करो, टू थाउजेंड सेवनटीन अप्रैल फर्स्ट टू बैलेंस ब्रॉट डाउन फोर्टी फाइव, फिर टू थाउजेंड एटीन मार्च थर्टी फर्स्ट आपने डेप लगाया बाय डेप अकाउंट फाइव थाउजेंड, फिर हमने बैलेंस निकाल दिया, बैलेंस कैरिड डाउन चालीस हज़ार, फिर ईयर एंड हो गया।
ये भी forty five thousand, forty five thousand आ गया। उसके बाद फिर से 2018 April first to balance brought down चालीस हज़ार। 2019 March thirty first by depreciation पाँच हज़ार। और हमने अब डेप लगाने के बाद मशीन बेच दी इसी डेट पे बाय बैंक, कितने की बेची? थर्टी थाउजेंड की। अब देखो चालीस वाली मशीन पे पाँच का डेप लग गया था तो इसका वैल्यू थर्टी फाइव बचा था। आपने तीस हज़ार की बेची तो पाँच हज़ार का लॉस आ गया। By statement of P and L पाँच हज़ार का आपके पास ये लॉस आ गया एंड अकाउंट खत्म। अब मुझे आपको इस अकाउंट को ले, लेके दो तीन चीजें बतानी है। सबसे पहली बात आप यहां ये समझो कि एसेट शुरू किससे हुआ था, इसके कॉस्ट से। फिफ्टी थाउजेंड ये इसका कॉस्ट था और हर साल इसका वैल्यू कम होता जा रहा था। अगले साल ये फोर्टी फाइव हो गया, अगले साल ये फोर्टी हो गया। यानी कि जनरल सेंस में एसेट जो रिकॉर्ड होता है बुक्स में वो कॉस्ट, फिर कॉस्ट माइनस डेप्ट, फिर माइनस डेप्ट, फिर माइनस डेप्ट, यानी वो अपनी वैल्यू कम होता रहता है। यानी कि एसेट अकाउंट में एसेट की वैल्यू कम कम कम, हर साल ये Depreciation लगता रहता है और वैल्यू कम होती रहती है एंड then वो सेल ऑफ हो जाता है। अब कुछ लोग इस फेवर में नहीं होते, कुछ लोग ये बोलते हैं कि हम ये चाहते हैं कि हमारा एसेट जो है हम इस डेप को यहां लगाएं ही नहीं, हम डेप के लिए एक अलग अकाउंट बना लेंगे, हम नहीं चाहते कि डेप यहां लगे, हम डेप को एक अलग अकाउंट में रखेंगे और एसेट को अलग अकाउंट में रखेंगे। तो अगर एसेट अलग अकाउंट में रखा जाए और डेप अलग अकाउंट में रखा जाए तो फिर क्या होगा? अगर मैं यहां से डेप हटा दूं, ये पांच हजार हटा दूं, तो यहां कुछ भी नहीं होगा, तो ये फिफ्टी फिफ्टी रहेगा, फोर्टी फाइव होगा ही नहीं। फिर यहां डेप नहीं लगेगा तो फिर फिफ्टी फिफ्टी रहेगा, फोर्टी फाइव होगा ही नहीं, यानी एसेट अपनी ओरिजिनल कॉस्ट पे चलता रहेगा, एसेट का वैल्यू कम ही नहीं होगा। तो जब आप ऐसा करते हो कि आप एक सेपरेट अकाउंट बनाते हो और Depreciation उसमें रखते हो, तो पहली चीज ये जो एसेट की वैल्यू कम हो रही थी ये कम नहीं होगी, एसेट अपनी ओरिजिनल कॉस्ट पे ही चलती रहेगी। और दूसरी चीज क्या होगी, जब भी आप बेचोगे तो जिस भी अकाउंट में आप डेप लगा रहे हो वहां से टोटल निकाल के एसेट अकाउंट में ले आना और आपका काम हो जाएगा। कैसे करते हैं सिखाता हूं, ये तो सबको आता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस काम के लिए एक की जगह दो अकाउंट बनाएंगे। एक तो हम लोग रखेंगे एसेट अकाउंट नॉर्मली, वही date, particulars, amount, date, particulars, amount, ये तो मैंने बना दिया एसेट अकाउंट। अब मैं एक सेपरेट अकाउंट बनाऊंगा Depreciation के लिए जिसमें सिर्फ डेप रिकॉर्ड करूंगा। तो एक सेपरेट अकाउंट बनाऊंगा मैं, Date, particulars, amount, date, particulars, amount. इस सेपरेट अकाउंट के दो नाम हैं, या तो मैं इसको प्रोविजन फॉर डेप अकाउंट बोल सकता हूं और मैं इसको एक्यूमुलेटेड डेप अकाउंट बोल सकता हूं। तो या तो प्रोविजन फॉर डेप अकाउंट या फिर एक्यूमुलेटेड डेप अकाउंट, ठीक है। तो अब ये दो अकाउंट बनाने हैं। अब देखो क्वेश्चन शुरू करते हैं नॉर्मली जैसे आप शुरू करते हो, वही 2016, 16 से करा था ना हमने स्टार्ट, 2016, हाँ 50,000 रुपीज 2016 से क्वेश्चन शुरू हुआ। तो 2016 अप्रैल फर्स्ट टू बैंक अकाउंट, आपने एसेट खरीदा पचास हजार रुपए का, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का आपने एसेट खरीद लिया। अब नॉर्मली जो पांच हजार का डेप है वो यहां लगता था 2017 मार्च 31। अब आपको यहां पे याद रखना है कि Depreciation यहां नहीं लगेगा, डेप यहां नहीं लगेगा, Depreciation के लिए अलग घर बनाया है जिसका नाम है प्रोविजन फॉर डेप, उसको यहां लगाएंगे। तो इसी डेट पे 2017 मार्च 31 बाय डेप अकाउंट पांच हजार रुपए हम यहां डेप लगा देंगे, ठीक है। एसेट में ना लगा के अलग से डेप लगाना है ताकि एसेट अपनी कॉस्ट पे चलता रहे। ईयर एंड हो गया। अब देखो जब ईयर एंड हो गया तो बैलेंस कितना आया, बाय बैलेंस कैरिड डाउन वही पचास हजार ही आ गया। डेप लगने के बाद भी एसेट की कॉस्ट वही फिफ्टी थाउजेंड ही आ रही है, जबकि हमें पता है कि इस पर डेप लग चुका है, लेकिन वो अब आप सेपरेट लिख रहे हो। 2017 अप्रैल फर्स्ट पे भी जो बैलेंस ब्रॉट डाउन होगा वो 50 ही होगा, जबकि एक नॉर्मल क्वेश्चन में यही बैलेंस 45 हो चुका था और अब कितना रहा है ये 50 ही है। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना, जो Depreciation आप एसेट अकाउंट में लगा रहे थे वो इधर लगाते चलो एक सेपरेट अकाउंट में, ठीक है। अब इसका भी बैलेंसिंग करो हाथों हाथ। 2017 ये तो ईयर एंड ही है, मार्च 31 टू बैलेंस कैरिड डाउन, इसका बैलेंस इधर आएगा, फाइव थाउजेंड रुपीज का बैलेंस आ गया। और अगले साल की शुरुआत में 2017 अप्रैल फर्स्ट पे ही बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन आपने ब्रॉट डाउन कर लिया 5000। ये 5000 क्या है, ये शो कर रहा है कि कितना डेप एसेट पे लग चुका है, ठीक है। अब दूसरे साल की बारी आती है 2018 मार्च 31, फिर से डेप लगना था 5000, फिर से यहां ना लगा के वहीं लगाना है, इधर नहीं लगाना, उस घर में लगाओ, Depreciation के लिए अलग घर बना दो। अब लड़ाई हो गई एसेट और Depreciation की, वो अलग चलेगा। तो यहां पे 2018 March thirty first by depreciation account, पांच हजार का Depreciation इधर लगाया, ईयर एंड करा। अब देखो फाइव थाउजेंड पहले से लगा हुआ था, फाइव और लग गया, तो जो बैलेंस निकल के आएगा टू बैलेंस कैरी डाउन वो टेन थाउजेंड निकल आएगा। ये टेन थाउजेंड क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है समझ रहे हो? ये टेन थाउजेंड रिफ्लेक्ट कर रहा है कि इस एसेट में टोटल डेप्ट दस हजार लग चुका है, समझे? दस हजार का टोटल डेप्ट लग चुका है। इसको ब्रॉड डाउन भी कर लो, two thousand eighteen April first by balance brought down ten thousand. पहले साल का डेप ये था, ये बैलेंस निकला, ये ब्रॉड डाउन हो गया, फिर डेप लगाया, टोटल बैलेंस दस हो गया, ठीक है। एसेट देखो अभी भी दस हजार डेप लगने के बाद भी एसेट का बैलेंस फिफ्टी आ रहा है। देखो एसेट अपनी ओरिजिनल कॉस्ट पे चल रहा है, एसेट अपना ओरिजिनल कॉस्ट नहीं लूज कर रहा। सर इससे अकाउंटिंग पे भी कोई इंपैक्ट आता है क्या? मतलब इससे हमारे रिजल्ट्स पे भी कोई इंपैक्ट आता है क्या? कोई इंपैक्ट नहीं आता बच्चे, हमारी अकाउंटिंग यहां पे भी बिल्कुल ठीक हो रही है। देखो तीसरे साल के शुरू में मेरे पास एसेट का वैल्यू फिफ्टी आ रहा है, तीसरे साल के शुरू में एसेट का वैल्यू फिफ्टी आ रहा है और तीसरे साल के शुरू में प्रोविजन का बैलेंस टेन आ रहा है। इसका मतलब पचास वाले एसेट पे दस हजार का डेप्ट लग चुका है, तो पचास माइनस दस चालीस का ही तो एसेट बना। तो देखो तीसरे साल के शुरू में जो एसेट था वो चालीस ही रिफ्लेक्ट कर रहा था। काम वही कर रहा हूं, सिर्फ प्रोसीजर चेंज कर दिया, एक ही जगह ना लगा के दो अलग-अलग जगह कर दिया, एसेट अलग कर दिया, Depreciation अलग कर दिया, काम वही हो रहा है, ठीक है। तो स्ट्रेस आउट बिल्कुल नहीं होना कि ये क्या हो रहा है, इसे देख के बच्चे बहुत डरते हैं। कुछ नहीं, सिर्फ Depreciation अलग करते जाओ, उसकी बैलेंसिंग करते जाओ, एसेट अलग करते जाओ, उसकी बैलेंसिंग करते जाओ। तीसरे साल 2019 मार्च 31 पे इसको बेच दिया, लेकिन पूरे साल का डेप्ट तो लगना था, वो डेप्ट वहीं लगेगा। बाय Depreciation 2019 मार्च 31 पांच हजार का डेप्ट, तो टोटल डेप्ट कितना लग गया इस पे? फिफ्टीन थाउजेंड का टोटल डेप्ट लग गया ना बेटा। अब जब बेचा तो कितने का बेचा? बाय बैंक ये हमने बेचा है थर्टी थाउजेंड रुपीज का। अब यहां पे प्लीज ध्यान देना, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। यहां पे हमने ये एसेट तीस हजार रुपए में बेचा है, तो अब इसका एक्चुअल वैल्यू तो निकालना पड़ेगा। आज का वैल्यू तो मुझे चाहिए कि आज का कितना वैल्यू है, तभी तो पता चलेगा प्रॉफिट या लॉस। ये फिफ्टी थाउजेंड तो इसकी ओरिजिनल कॉस्ट है, मुझे कॉस्ट नहीं चाहिए, मुझे आज का वैल्यू चाहिए सो that मैं इसका एक्चुअल प्रॉफिट या लॉस निकाल पाऊं। तो ठीक है, अब देखो फिफ्टी थाउजेंड है, फिफ्टी थाउजेंड पे टोटल डेप्ट कितना लगा है अभी तक? टेन तो पहले से लगा हुआ था, इस साल फाइव लगा, तो टोटल डेप्ट फिफ्टीन हो गया।
ये 15 का टोटल डेप यहाँ एसेट अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। ये याद रखना, जब भी एसेट बिकेगा तो उसका टोटल डेप निकाल के ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू एसेट अकाउंट, यहाँ लिखेंगे टू एसेट अकाउंट 2019 मार्च 31, और ये 15,000 पूरा का पूरा इधर ट्रांसफर हो जाएगा 15,000 किस नाम से, बाय प्रोविजन फॉर Depreciation के नाम से, by provision for dep account. Same date पे इसका टोटल, जब भी मशीन बिकेगी सिर्फ तब, अदरवाइज नॉर्मली चलने दो, इस पे जितना भी टोटल डेप था वो यहां से यहां ट्रांसफर करो और लॉस निकाल दो by statement of P and L. वही 50 में से 30 और 50 में से 15 माइनस करो तो 5000 का वही लॉस आ जाएगा। वही सेम काम जो आप पहले कर रहे थे वही काम अब कर रहे हो। वहां पे भी 5000 का लॉस आया था, यहाँ पे भी 5000 का लॉस आया, बस डिफरेंस इतना सा है कि यहाँ पे Depreciation अलग चलता रहता है और एसेट अलग चलता रहता है। बस जब भी एसेट सेल होगा तो उसका टोटल डेप्ट करके यहाँ से इधर ट्रांसफर करना है। यहाँ किस नाम से दिखाओगे, एसेट अकाउंट के नाम से, और यहाँ किस नाम से आएगा, प्रोविजन फॉर डेप अकाउंट के नाम से। बस यहाँ से इधर ट्रांसफर कर देना, बाकी सब काम सेम है। बात समझ आती है आप लोगों को? सिंपल क्वेश्चन था, क्लियर होता है। इसी तरीके से आपको काम करना है बेटा जी। सिंपली डेप लगाते चलो अलग से, एसेट का वैल्यू अलग रखो और सेल के टाइम पे ट्रांसफर कर लो। इसको बोलेंगे प्रोविजन फॉर डेप अकाउंट, इसको बोलेंगे एसेट अकाउंट। तो ये मैंने आपको आज बेसिक्स समझाया, बिल्कुल बेसिक्स क्लियर कराया। आज आप यही वाला क्वेश्चन दोबारा से लिखो और खुद से करने की कोशिश करो कि जब प्रोविजन फॉर डेप अकाउंट बनाना हो तो क्या होगा, जब प्रोविजन फॉर डेप अकाउंट बनाना हो तो क्वेश्चन की क्या प्रोसीजर रहेगा, कैसे आपको सॉल्व करना है। आप इजीली सॉल्व कर पाओगे और सारी चीज़ें आसानी से हो जाएंगी। आई होप आपको ये क्लियर होगा और आप चीज़ें अब आसानी से बना पाओगे। इसके बाद बुक का क्वेश्चन कराता हूँ आपको और चैप्टर को एंड करेंगे। तो उम्मीद है मुझे आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। अगर कुछ और प्रॉब्लम आ रही है इसमें तो कमेंट सेक्शन में बताओ, उसको भी जल्दी से जल्दी सॉल्व करेंगे। Thank you so much everyone, I am gonna see you all super soon. Till then keep growing and keep glowing.